पुर्वशी शेखावत सुकदेव सिंग गोगामेडी की बेटी और आज यहाँ सब एकटे होए हैं क्योंकि मेरे जो पापा है सुकदेव सिंग गोगामेडी उनकी गोली मारके हत्या कर दी गई है गद्दारों द्वारा और मेरे पापा ने पहले भी प्रशासन को बहुत बा जैसे पंजाब पुलिस है उन्होंने भी बहुत बार का था राजस्थान की प्रशासन को और सभी को इन्हें सुरक्षा दी जाए लेकिन कोई ने भी नहीं दी और इसी काफ़लाज हम सब देख सकते हैं और जैसे की मेरे पापा के बहुत सारे जैसे सपने हैं जो कि मैं पू मेरी बेटी नहीं हो मैं बेटा ही मानता हूं और हमेशा तुम्हें अगर मैं नहीं रहूं तो मेरी जगा हमेशा काम करना है और जैसे वो दिन राथ हमेशा सर्व समाज के लिए खड़े रहते थे अब उनकी जगा मेरी मम्मा वैसे तो बहुत खड़ी ही रहती है और वैसे भी वो बहुत से अंशील है और खड़ी ही रहेंगी लेकिन मैं भी यह कह रही हूं कि जहां मेरे माताओं भेनों को और मेरे दादों साथ दादी साओं को अगर कोई को में जरूरत पड़े तो मैं रात को भी वहाँ खड़ी मिलूंगी और परिवार जैसे सुरक्षित रहे अब इ मेरे पापा को भी कोई कोई भी सुरक्षा नहीं प्रदान की गई और इसी का फलाज ही यह सब है अच्छा उर्वशी आपकी कब लास्ट आपके पापा से बात हुई थी पच्छोनों ने बताया लास्ट फॉर्थ को ही थी फॉर्थ ओफ दिसंबर को परसो मालो पकर ताम कर आई तब तक तो मेरे को कोई ने बताया भी नहीं और जो मेरी मम्मा थी वो भी जैपूर चली गई थी और मुझे कल पता चला था तो आपने बताया कि आपके जो पापा हैं आपको बेटा मानते हैं क्या कुछ सपने उनके थे और आप पूरा करना चाहेंगी वो बस हमेशा यही कहते थी कि राजनीती में हमेशा तुम्हें आगी रहना है और मैं यह सपना पूरी तरह से पूरा करूंगी और मेरा एक ही ग और ये विवाजनीस आँगी में आँगी है जरूर जैसे मेरे पापा करनी सेन और सर्व समाज ईयरा की राजनीति वुस्व के राजनीति सबस्काइब मैं हरी चीज पापा has our दल्लित समाज के लोग इनके साथ बहुत अट्याचार होता है उनके साथ भी हमेशा मेरे पापा खड़े रहे हैं तो मैं भी हमेशा खड़ी रहूंगी चाहिए वो कोई भी समाज मैं अभी एट्थ में हूं और गोल मेरा यह कि अब वह है पॉल्टिक्स नहीं वह अभी छोटी है वह फर्स्ट क्लास में अभी ममा से बात तो हुई थी अब उन्होंने तो यहीं बोला है कि ठीक है अब रोने से तो कुछ नहीं होगा अब राजनीती में यह बस आग्या आना है और जो पापा ने नाम बनाया वो हमें बना नहीं है और जैसे कि श्री राश्टी राजपुद करनी से नहीं इसको आगे बढ़ाएंगे हम जैसे कि हमेशा से चलती आ रही है मेरे पापा के दुआरा अब मेरी मम्मा और मैं दोनों चलाएंगे इसे और जितने भी मेरे पापा के सपने थे उन्हें मैं पूरा करना चाहूंगी और जो भी और जो भी जैसे गरीब लोग है उनकी सायता करने में तो हमेशा ही हम आगे रहे हैं और आगे भी हम करते ही रहेंगे चाहिए वो कोई भी समाज के लोग हों झाल